नमस्कार अभिवादन मैं दुर्गेंदर चोहान समाजवादी पार्टी के वरिष्ट नेता आजम खां से सीतापूर जेल में मुलाकात का होहला करके क्या कॉंग्रेस पार्टी यूपी के मुसल्मानों को ये संदेश देना चाहती है कि मुस्किल से मुस्किल वक्त में भी वह उनके साथ खड़ी रही है और खड़ी रहेंगी क्या यह उधारना कॉंग्रेस मुसल्मानों के बीच बनाने की कोशिश में है कि अखिलेश यादो और उनकी समाजवादी पार्टी आजम खान और उनके परिवार के साथ कटिन वक्त में खड़ी नहीं रही एक और सवाल जिसका उत्तर मिलना बाकी है कि क्या यूपी का मुसल्मान सपा के इतर कुछ सोच सकता है क्या ये बड़ा सवाल है और वह भी चाहे कॉंग्रेस ही क्यों नहीं हो एक और दूसरा महत्पूर्ण सवाल ये है कि क्या आजम खान को लेकर अजयराय का कदम अजयराय के बयान उनका जेल में मिलने जाने का उरा जो हो हलना क्या कॉंग्रेस पार्टी की लोग सभा चुनाओं को लेकर यूपी में बड़ी चूक है क्या मन्थन आज इसी पर पहले बात कर लेते हैं कि उत्तरप्रदिस कॉंग्रेस के अध्यक्ष अजयराय ने एलान किया था कि वो अजम खान के साथ हैं और वो उनसे मिलने जाएंगे अजयराय बाकाइदे फलों की टोकरी लेकर वहां गए आसीतापुर जेल और बाकाइदे उन्होंने वहां पहुंचे लेकिन उनको वहां मिलने नहीं दिये गया उनको वहां एक तरीके से उनको बैरेंग लोटना पड़ा और कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो जहां तक मै समझ पा रहा हूं कि उनको इजाज़त नहीं दी गई अब इजाज़त ना मिल पाने का कारण जेल प्रसासन ये बता रहा था कि कम से कम एक पंदरा दिन में केवल दो लोग जाते हैं इसलिए आज उनके परिवार के लोग गए हैं इसलिए अजेराय के मुलाकात नहीं हो पाई लेकिन वास्तों में अजेराय की अनुमती को एक तरीके से वहां के प्रसासन ने अनुमती नहीं दी उनको ये कहने के लिए कि भई जायवे और आजम खां के साथ बातचीत करें मिलें इसकी अनुमती नहीं दी जेल प्रसासन में हलांकि एक ख़बर ये भी है कि आजम खां ने मिलने से इंकार कर दिया इंकार वाली बात पहले भी जब आजम खाँ सीतापुर जेल में बन थे तब ये हो रहा था कि आजम खाँ किसे से मिलना नहीं चाहते लेकि जब आजम खाँ जेल से चूटे तो उन्हें कहा कि मुझे तक बहुत सारी खबरे नहीं आती थी इभी कहके उन्होंने एक नए तरीके से पूरे गुणा गणित को एक तरीके से पूरी तरीके से उन्होंने एक नया एंगिल दिया था कुल मिलाकर अगर रिखा जाए तो मुलाकात का मकसद राजनितिक नहीं था ये अजे राय कहे रहे हैं और वो कहे रहे हैं कि अजम खान साहब को हाल चाल जाना चाहते हैं अब राजनितिक नहीं था तो इतना हो हला क्यों अजे राय को तो पहले ही पता था कि अजम खान साहब आजम खां के समर्थन में चलाया उनसे मिलने गए और कोशिश की के मुलाकात हो जाए अजे राय ने आरोप लगाया कि कुल में लाकर जो प्रसासन है उतरप्रदेश की सरकार है वो आजम खां से मिलना नहीं देना चाहती इन सब पूरी घटना करम के बीच जब अजे राय सुबह सुबह सीतापुर के लिए रवाना हुए उससे पहले एक पोश्टर दिखाया जाए वो पोश्टर लगा हुआ उतरप्रदेश कॉंग्रेस कारयले के बाहर एक पोश्टर लगा हुआ मिला और उसमें साफ लिखा है कि 24 में राहुल और 27 में राय यानि 24 में यह उस पोश्टर का जवाब है जो अखले स्यादव के समर्थकों ने समाजवादी पार्टी के कारयले के बाहर ये पोश्टर लगा दिया था उस पोश्टर में अखले स्यादव को पृधाल मंत्री बनाने के बाद की थी इसमें तो उ अखलेश शादव के उस poster ये फक्र उलहसंद उसक्र वार भी वो रहा है एक दूसरे के वोटों पर वी हो रही सिंपैथी भी दिखाने की कोशिस की जा रही है इस तरीके के ये पुछ चीजें निकल रहें जो ऐसा लगता है ये बात सुरू ही थी मद्ध्र परदेश में चुनाओक में सीटों को लेकर और बात यहां तक पहुँच गई है मद्य प्रदेश में सीटे क्यों नहीं मिली क्या हुआ क्या नहीं हुआ दिगवजे सिंग मद्य प्रदेश के पूर्व मुख्य मंत्री उनका एक बयान आया जिसमें बहुत कुछ साफ हो गया है हम दिगवजे सिंग को सुन लें पहले फिर उत्तर प्रदेश तो मद्य प्रदेश का चेप्टर क्लूज हो जाएगा उसके बाद हम उत्तर प्रदेश की कथा काया जो बोटों को लेकर अलफचंखे कोटों को लेकर इंडिया के गठबंधन में जो समाजवादी पाटिव कॉंग्रेस उनी में आपस में जवर्दस तरीके से चीना जप्टी जैसे दिख रही है अब है की नहीं यह पता नहीं लेकिन दिख रही है और अपस में इंडिया वाले आपस में ही इंडिया गठबंधन वाले आपस में ही लड़ते नजर आ रहे हैं मुझे लगता है दिखवजे सिंग को सुना जाए को इस तरह की बात किसी को किलाफ करना नहीं चाहिए हाँ मैं इसको स्विकार कर रहा हूँ मेरे पास कमलाजी ने अशोक सेंजी को बेजा था और दीवनारा यादा वाय थे और एक हमाद उनकी टीम आई थी मेरे साथ चर्चा हुई इसी कमले बैठके चर्चा हुई थी मैं पुरी साफ सुद्री बात करता हूँ चुवाने की बात मुझे नहीं है समाजवादी पार्टी का एक कैनिडेट जीता था बिजावर से जो बीजवीम चला गया दो सीटों पर वो उनके अच्छे वो एक दो सेकेंड आये थे इस तरह से तीन सीटों की उपर फिजात हो सकती थे वो च्छे सीटे माग रहे थे चर्चा हमारी हुई और चार सीटों पर हम छोड़ सकते थे उनके लिए इसका मैंने बना के कमलना जी को भेज़ दिया था इंडिया अलाइंस से उसके साथ हमारा क्या संबन दोना चाहिए तो उन्होंने स्टेट इलेक्शन्स में स्टेट डीडर्शिप पर ये छोड़ दिया है लोग सभा का चुनाव इंडिया एलाइन्स मिल कर लड़ेगा लेकिन स्टेट के इलेक्शन्स में हमारे अलग-अलग इशू है समाजवादी पार्टी मुलाइम सिंजी की बूच पर बड़ी कृपा थी जब वो मुक्यमंती थे मैं भी मुक्यमंती था उस जैसे राजनेता हमने देखे नहीं आज की हुए है उनकी बड़ी क्रपा रही और जब भी मुझे मैं ताइम मांगता था मुझे मिलते थे बाचित अखिलेश बहत शरीफ लगती है अच्छा लड़का है पड़ा लिखा है और उन्होंने वस्य समाली है परिवार को समाला है हाँ अब ये चर्चा कहा बिगली मैंने जानता लेकिन कमल नाजी पूरी इमानदारी के साथ समझवता करना चाहते थे अब ठीक है लेकिन अलाइज में तो फ्रेंडली फैट हो जाती है लेकिन इतना हमको मालूम है कि समाजवाजी पार्टी और अखलेजी भाजबा के साथ तो नहीं जाएंगे पिछली बार भी जो आया था वो सीधा हमारे पास आ गया था कि बाह्ट में कॉंग्रेस के था तीन बार कॉंग्रेस के टिकेट हारा है और यह बार पर भाग गया फिर भाग गया दीजी थी भे अजे रहे कहते हैं कि प्रसासन ने उन्हें नहीं मिलने दिया जान बूचकर आजम खा के खिलाब शड़यन तरकिया जा रहा है इस बहुत सारी बाते आजया रायनिक कही है लेकिन धिगवजे सिंघ ने पूरे इस प्रक्रण को साफ कर दिया है प्टा छेफ कर दिया है इस पूरी मसले का कि वास्थों में टिकट का मसला क्या था और इसको धिगवजे सिंघ को सुन के लग रहा है कि ऐसा कोई बहुत भाल था नहीं यह बवाल बना और इसकी वज़र अब किसने बनाया अहलेश याद हो ने बनाया कॉंगरेस ने बनाया दोनों ने मिलकर बनाया यह यह बड़ा सवाल है और इसके पीछे क्या है इसके पीछे उतर प्रदेश में लोक सभा की में किसकी कतिनी kier inh हुई इसको लेकर दबाओ एक दूसरे पर बनाने की टैक्टिस मुझे ऐसा लग रहा है हलांकि अब ये खीस्तान थोड़ा ज़्यादा बढ़ गई है और अजेर आए अगर बिना हाई कमान कि किसी इशारे पर ऐसा कर रहे होते तो अब तक उन पर कारवाई हो जाती है तो मैं इसमें हाई कमान या कॉंग्रेस का जो सिस नेतत्र है उसको बिल्कुल अलग नहीं मानता हूँ कुन मिलाके ये सिती परिसिती है जो पोश्टर अखलेश यादों के पोश्टर के जवाब में जो कॉंग्रेसियों ने पोश्टर लगाया रहुल गांधी को प्रधान मंतरी का चेहरा और अजेयरा को मुख मंतरी का चेहरा 27 में बताने वाला ये पोश्टर उस पर उस पोश्टर में क्या है और उसके राजनीतिक नहतार्थ क्या है और अजेयरा का क्या रियक्सन है हमारे सहयोगी भर्त सेठी ने ये जानने की कोशिस की बले ही उत्तरप्रदेश में और देश में 2024 के चुनाव में अभी समय है लेकिन अगर बात करें पोश्टर वार का तो उसकी शुरुवात हो चुती है कुछ दिन पहले समाजवारी पार्टी का रहले के बाहर अखलेश जाल को भावी परधार मंतरी का चहरा बताया गया था लेकिन अब कॉंगरेस पार्टी जो कारेयले है उसके बाहर भी एक पोश्टर लगा दिया गया है पोश्टर में 2024 में राहूल और 27 में राय मतलब की उत्तरप्रदेश में जो चुनाओं होंगे उसमें मुखमंत्री का चैरा अजे राय को दर्शाया गया है और देश के जो 2024 के चुनाओं होंगे उसमें प्रधान मंत्री का चैरा राहूल गांदी को बताया गया है पोस्टर वार की जो शुरुवात है वो हो चुकी है राजधानी लखनों में लगातार पोस्टर वार देखने को मिल रहा है अखले जादव के पाटी का रहाले के बाहर और अब कॉंग्रेस पाटी का रहाले के बाहर लगातार सभी अपने आपको प्रधान मंत्री और चुकी है आगे भी पोश्टरवार लगाता राजधानी में तमाम जाके देखने को मिलेंगे लेकिन देखना यह होगा कि इंडिया गडबंदन में आखिरकार कौन प्रधान मंत्री का चेहरा बनता है और क्या योगी अप्रमुदी जी की सरकार उत्तरप्रदेश में और देश जीती जाती है तो वही दाफियदार होता है प्रदान मंत्री का अब देखना जियोगा कि प्रदेश में कितनी सीटे इंडिया गडबंधन को मिलती है और भावना इंडिया को बनाया जाएगा नहीं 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 यह राहूल यह निश्ची तोर से हमारे देश के सबसे योग के नेता है जिन्होंने इस देश में 4500 किलो मिटर की यात्रा की पूरे देश के अंदर चारों तरफ इन्होंने यात्रा किया पॉस्टर पर आजे रहा का रियक्षन के ने उचकी संबादातान अलिया और आपने सुना वो करें भई राहूल जी सबसे बड़े नेता हैं इस देश के हमारे नेता हैं हम चाहते हैं प्रधान मंतरी बने तो अखले शादो की समर्थग भी चाहते हैं प्रधान मंतरी बने रह कर रहे थी कि भई एक अनार सो विमार कारिकरता तो फिलाल यही इस्तिती पाइदा कर रहे हैं और नेता भी कि सीर्श नेत्तु को आप छोड़ दी तो बाकी नेता भी ऐसा ही कर रहे हैं आजम खास है जेल में जो नहीं मिलने दिया गया जैराय को उस पर जैराय ने सीतापुर पूरी तरीके से खिलाफ और उन के पूरी ताकत के साथ उनको बल परदान करने है नेता प्रेंगाजी राउल जीरेसा खड़े रहे हैं हम उनके दिखाय रास्ते पर चलते हैं आज आजम खान साथ ये पूरी सरकार अठ्याचारा नयाग कर रही है उनके पतनी के साथ बेटे के साथ उनके साथ हम सब लोग आज आए हैं और उनके साथ अपनी इस दुखी गर्णी कर दिया अगर इसी बात भी होगी तो ये सरकार के दबाव में परसासन पूरी तरीके से बात को घुमा रहा है कल भी परसासन ने ये कहा था कि कोई अप्लिकेशन नहीं मिली जो कि अप्लिकेशन और मेल दोनों हम लोगों ने सुभा करा दिया था और निश्ची तरुसे हम मिलने आए हैं अब ये सरकार के अधीन बंद हैं सरकार जो चाहे वो कर सकती है पर पूरी हम लोगों ने सुरू से इनके आसाथ दिया है कभी इस तरह की चीज़े नहीं रही आज हम खांजी के साथ हम सब लोग पूरी प्रिता करता है अजे राय कह रहे हैं कि प्रियंका जी रहूल जी हरदम आवाज उठाते रहे हैं हम लोग भी आवाज उठाएं उठाएं उनके प्रधान मंत्री इस पे राजनी तिक प्रतिक्रिया हैं हमारे सहयोगी नेली ओभी जड़ा सुनाई जाए है अगर देश की जनता की आवाज है उत्तर देश के पिछले दली तल संक्या किसान मजदूरों की आवाज है इस पे समाजवदी पार्टी को कोई भी टिपड़ी नहीं करनी है लेकिन अगर देश में आज अलफ संक्योगों पे कहीं करता चार सबसे जादा हो रहे हैं तो उसके लिए कॉंग्रेस की नीचिया जिमेदार है नब्गे के दौग में बाबरी मजजित शहादत के लिए अगर कोई जिमेदार है तो कॉंग्रेस भारती जनता पार्टी दोनों जिमेदार हैं जो कॉंग्रेस है वही भारती जनता पार्टी है जो भाजपा है वही कॉंग्रेस थारज जैसे गणराज में अव्योक्ति की आजादी है देखिए जैसा कि आपने प्त्रश्ण ने किया कि पोस्टर लगाने का है तो मुंगेरी लाल के हसीन सपने कोई कहीं भी पोस्टर लगा दे कोई भावी प्रदान मंत्री बन जाए कोई भावी मुख्य मंत्री बन जाए और जैसा कि आपने देखा यह जो कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी में नूरा कुष्टी है यह तो मैं पहले भी बहुत सारी डिवेटव मैंना और आके न्यूस जैसे प्रतिष्टी चैनल में आपने देखा देखिए यह इंडी गडवंदन केवल आउसरवाधिता की प द्वंदन है वह केवल लूट खसोट का है उत्तरप्देश में जो कॉंग्रेस आएगी तो यहां भी उसका निराधार है और कॉंग्रेस का यहां क्या काती है यह सर्विदित्थ है और भारत के प्रधानमंत्री एशश्टी प्रधानमंत्री ने पूरे भारत को एक रूप देखा में बाद रखा दोजार चोदा से जब से भारत की प्धानमंत्री देश की बाग दोड़े देश में ही नहीं वरन दिरेश में भारत का नाम उचार किया है और इसका परणाम आपने देखा है दोजार चोदा से लेके आस तक चाहां कि बीजेपी कह रही थी आज भी तो कह रहे है कि हमने पहले ही कहा था कि अगर जब सीट बटवारे का नंबर आएगा तो चूकि ये गटबंधन बेमेल है और सरवादी है लोब लालच वाला है ये एक तरीके से नीतिगत गटबंधन नहीं है ये एथिकल गटबंधन नहीं है इसलिए यहाल तो होना ही था और जो मुझुदा परसितियां है बीजे पी की बातें ठीक भी बैठ रहे हैं कि कॉंगरेस और समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता एक दूसरे पर नेता एक दूसरे पर छीटा कसी कर रहे हैं फकरूर लहसंद चान जिनको हमने सुना वो कह रहे हैं कि कॉंगरेस और जिनीति को बहुत अच्छी तरीके से समझने कहने कम माद्दा रखने वाले बहुत ही वरिष्पत्रकार राजीतिक विसलेशक संजय स्रेवास्तों हमारे साथ जुड़े हैं लखने उसे संजय जी बहुत स्वागत बहुत धनेवाद बहुता बार उतर प्रदेश को बहुत जाने बार भारती इंता पार्टी की नोवाइंदिगी देवंदर प्रमुक साहब करेंगे गाजियाब Southern के वरिष्ट नेता हैं ऩहांरे साथ जुड़े हैं कॉंग्रिस केनेता, रोहन सिंग हमारे साथ प्रियाग राज से जुड़े हैं और एक निवेधन भी कि चूब कि पर्थम राउंड में 30 सिकेंड का समय आप लोग लिजिए तो बड़ी महरबानी होगी ताकि सारे लोग प्रतम राउंड में आ जाएं क्योंकि जो भूमिका होती वो थोड़ी लंबी हो जाती फिर उसके बाद जो चीजें होती हैं एक दूसरे के नेताओं के बयान इत्याद इत्याद उनके बिना भूमिका बनती नहीं है तो इसलिए म मुझे लगता सारे लोग पहले चरण में पहले चरण में आ जाएंगे मैं वंधन के सुरुवात बहुत वरिष्ट पत्रगार संजय जी से सुरू करूंगा संजय जी अब बहुत सारी बातें अभी आपने सुनी एक दूसरे पर छिटा कसी हक्रूर हसंद चांद ने तो भार इस टिपड़ी इस पर आजम खांसे जेल में मिलने का जो पूरा हो हल्ला मचा वो और इस पर एक आपकी दोनों मसलों पर बड़ी महत्त्रपूंट टिपड़ी हम चाहते हैं संजय जी बिल्कुल दुर्गेंदी तो पहले नवश्कार आपको देखें फकरूल हशन ने जो कहा बिल्कुल सही कहा कमोबेंस भार्ती राजनीत में अगर आप देखिए तो रास्ती पार्टियां कॉंग्रेस और बीजेपी के अलाओ कोई बड़ी पार्टी पर नहीं पार्टियां ह इतने दिन बाद उत्तर प्रदेश की राजनीत में आप आई है किसी से चिपा नहीं है तो निश्चित पर भौजल समाज पार्टी या समाजवादी पार्टी यह धूरी बनके रह गए थी उत्तर प्रदेश की राजनीत और अब ऐसे में जब लोगसभा के चुनाओं में इ नहीं नहीं कांग्रेस और बीजेपी के खिलाप ही अपने कैंडिडेट खड़े करती हैं और जीतने की कोशिश टरती हैं यह बात अलग है कि वो लोगसभा किनाओं का गड़बंदन है और इसी वज़े से अजयराय जो बात कह रहे हैं वो भी अपनी जगे सही है और जो फक पार्टियों को कटगरे में खड़ा करती रहती हैं उनके खिलाप इस तरीके की बयानवाजी करती हैं दूसरी तरफ आपने पूछा कि एज़ेराय जो रामपूर गए और सारी सीतापूर गए और आजम खान से मिलने की कोशिश की उन्होंने जेल बे और उन्हें मिलने नही पूशिश करेंगे या उनको लेने देंगे कि अगर कॉंग्रेस पार्टी का नुमाइंदा कोई जाके आजम खान के प्रत्सिंपैसिल गेन करता है तो पस्चमे उस तरफ देश में जो मुस्ति मोटों का ध्रवी करना है वो कहीं न कहीं कॉंग्रेस के खेमे में जाता हुआ दिखेगा और निश्चित तोर पर बीजेपी ऐसा होने नहीं देना चाहिती है वो चाहिती है कि जो मुस्लिम मोट है वो कहीं न कहीं कॉंग्रेस या इंडिया ग्रवंधन में जब लोगस्वा का चुना हो तब भी अगर समाजवादी पार्टी या कॉंग्रेस पर कोई अन कई बार हम लोग मंतर में चर्चा कर चुके हैं कि भाई यह सीट नहीं यह वोट का मसला है और दिखवजय सिंग ने साफ कर दिया वह हमने सुनाया भी कैसे कैसे निभेगी यह तो वाली स्थिती हो जा रही कि केर बेर का संग टाइप होती स्थिती हो जा रही उत्तर प्रद प्रद्टों में क्या चल रहा है क्या थाना है नविद भैई तुरगिन जी मुझे लगता है कि अब रुके गी नहीं थमे की नहीं और इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा क्योंकि भीट में खबर यह भी आई कि हाई कमान ने भी दखल किया और अगर हाई कमान कोंग्रेस ह है प्रदानमंत्री उगले बार विधान सेका चिनवा बनाने की बाद की जा रही है उदर है मनले की बात समझ में नहीं आ रही है और जब गड़बन्न का एक सवरूंग तईयार हो रहा था, उस वक्त हम लोग कॉंग्रेस और समाज़वादी पार्टी के बड़े मेंचाओं किंगरेस के बड़े नेताओं के ब़एंचाय पर गुर किजिए वो बार बार क्या रहे थे कि हमें भाजपा से लड़ना है, लोगतंतर को बचाना है, हमें तानाशाई से देश को बचाना है, हमें निर्दोष्ट लोगों को जेल में जाने से बचाना है, इसलिए हम किसी भी हद से कॉम्प्रोमाइस करेगे, हमारे बीच में कोई कलह पैदा नहीं होगी, हम त्याक कर इस तरह की लगातार बयान आ रहे थे, और एका एकी जो सबसे बड़ा जहां पर सब को बड़ी चुनावती है, उत्तर प्रिदेश है, और उत्तर प्रिदेश इंडिया कटबंधन के विखराओं का केंदर बन गया, यारी यह कल है, पूरे देश में जा सकती है, पूरे प्रेचन बहुमस से भागती दंता पाट्व को हरा देगी, यह उसको लग रहा है, पाच राज हम बहुमस से जीतने वाले हैं, और अब हमें किसी की जरूरत नहीं, क्योंकि पहले के बयान तो राहुल गांधी के भी इस तरह के ते, तमाम शीर्ष नेताओं के ते, इसकी ग मिलने जाएंगे क्या, क्या इस तरह के काम होंगे क्या, यह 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 बड़ा सवाल है, और यह प्रश्न अनुत्तरित है, जीधे रुख करेंगे कॉंग्रेस के नेता प्रवक्ता रोहन सिंग का, जो हमारे साथ प्रयागरास से जोड़े हुए हैं, रोहन जी आपके पास आ र प्रवक्ता, वो कहने लगें, फक्रूल हसन चांद को हमने सुना वो करें, बहिए जो बीजेपी वही कॉंग्रेस, एक थैली की चट्रे बठे, जितना बड़ा गठबंधन बनाया है, उत्तर प्रदेश केंद रहेगा, नवेश सिको साब ने बड़ी महत्पूर बात करी, ब क्या उनका दिमाग मासिक इस्तिती रही होगी, वो पुझ जने, सपा के प्रवक्ता है, सपा के ऑफिसियल लाइन यह नहीं है, अखले स्यादो जी ने स्वहम खुद से बोला है, पार्टी में हमारी जो पार्टी का सीजिस नेत्रुत है, उसने अपने लाइन क्लियर करके र अखलेस जी ने लिखी ने और इस चीज को आप उसेम बोल के जो चीज को रखा है, इतिफाक रख रहे होते हैं, तो फिर इंडिया लाइस के बैठक भी न जाते हैं, यह हमारा उनका जो एक अंडरस्टेंडिंग है, वो ही न डिवलप होती, दोजा सतरा का चुनाओ लड़ है, इसके बाद क्या करें, वो लाटी लेकर मारने चले जाएं कांगरिसियों को, क्या करें भाई, कह दिये ना उन्हें जो कहना था, क्या हम तुम्हें भी देखेंगे उत्तर प्रदेश में, क्या हैंसियत है, दो दसमलों साथ परसेंट रोट है आपका, इसी उत्तर प्रद प्रदेश है, जहां पर हमाई सरकार दो, दो 88 से पहले दोर में, जब यह मंडल का मंडल का नहीं था, उससे पहले हमाई सरकार एगवा करती थी, यह बाइनरी का दोर पहले था, फिर से चेतरी दल उभरें, और उसमें से ज़्यादा तर कॉग्रेस से टूटे हुए दल ही है हम लोगों को पता है, रोहन भाई हम लोगों को पता है, नवेत भाई सही कह रहे हैं क्या, कि आप लोगों को 2009 का सपना आने लगा है, इसलिए आप लोग बयान बाजी, उल जलूल कदम उठा रहे हैं कि समाजबादी पार्टी के वोट भाएंग पे घुज जाएंगे, आज हम साब आपके साथ हैं, आजम खान के साथ, आजम खान साब से मिलने का अकलिस यादों को बूरा लग गया है, उनके साथ जो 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 बड़ी होर्डिंग लगी, और बताओ कोई आदमी क्यों जहिलेगा आपको, उत्तर प्रदेश में उनकी जमीन हुआ, जमीने के चक्कर मे आप लोग लग गए, नहीं साब, तो कि अगर हाथ पकड़ाया तो पहुचा पकड़ लिया आपने, उसके दाद बहां पकड़ के पटक दोगे, नहीं नहीं, आप इस बात को 30 सेकंड लोगा लेकिंगे बाद इनना क्लियर कर दूँगा, ले लिजे ले लिजे, आमने दिये नहीं है, बोलिए 30 सेकंड, बोलिए, हाँ, पोस्टर जो लगा, वो काउगरेस पार्टी का अधिकरित पोस्टर तो था नहीं रही बाद दूसरी, अजे राय जी के मुखमंतरी बनने के बारेम कार करता ने अगर कह भी दिया, तो क्या गलत कहा, राजनिती में आए हैं, तो पहुची की नहीं पहुची हमारे आप दो में हैं, आप दो में हैं तो देखिए हम भी पहुचेंगे, हम ऐसा तो लिखा नहीं कि सारा सारा सेक्रिफाइस कॉंग्रेस, अब जल्दी कम्रीट करें आपके 20 सेकंड हो हैं, दस सेकंड बचा है, हम लोग अपनी पार्टी बोनस आपके नेता ने धंका दिया, क्या हम देखेंगे उत्तर प्रदेश में, अचा आज हम खासे मिलने चले गया, तो कहा इतनी नाराजगी, आप लोग क्यों नाराज हो गए, फकरूल हसन चांद कह रहे हैं, कि अलप संखिकों का जीतना बीजेपी ने कुछला है, अलप संखि करती आ रही, आप लोग उन्हों तो महर लगवादी बीजेपी जो कह रहे थी कि आप यह बेमेल गटबंदन है, यह मौका परस्त हैं, और घमंडिया भी कहते हैं, मोदी जी आप लोगों को, गुए, आपकी आवाज ने हम सुन नहीं पा रहे हैं, दरसक भी नहीं सुन पा रहे हैं, अन्मूट करिए करपया, सरोज जी, नहीं सुन पा रहे हैं, सरोज जी, अन्मूट करिए, जी आपको नमस्कार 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 बोलिये कर पयार और यह मोदी जी कुछ भी कह सकते हैं मैं उन पर ज्यादा प्रिक पड़ी नहीं कहुंगी लेकिन जो अजयराव जी गए हमारे आजम खास आप से मिलने लेकिन अगर राजनीत में आप अगर यही चीज़ हमारे से भी बताया गया होता जानकारी दी गही होती या आप कॉग्रेस के से उसनेत्रत्य तो को भी जानकारी देकर आप यह हमारे किसी आजम को वो तो ठीकी राह नहीं मिलने दिया गया उनको और दूसरी बात है कि जो आप कह रहे हैं कि 24 में गांधी जी रावल गांधी और 27 में राय साब हम यह नहीं कहा रहे हैं हम तो चाहते हैं कि इस पर आप रियक्षन दो कि आप इसे में आप लोग लड़ रहे हो फक्रुल हसन चांद ने कांगरेस की तुलना बीजेपी से कर दी कहा या एक ही तरीके कि हैं दोनों अब बताओ कहां बचा गटबंधन काली कागज में कागज मे लड़ने चल रहे हैं तो हम लोगों को एक बिल्कुल करना पड़ेगा और दूसरा यह पब्लिक किसी को भी कहीं लगा देगी तो वह तो रोका टोका नहीं जा सकता है लेकिन जिस तरह सी बैनल लगा हुआ है इस पर भी हाई कमान को संग्यान में लेका आपने भी बैनल पर ना कम रगुबर ना कम कनईया बहुत दोनों लोग निपट लेंगे अब भाजपा की जरूरती नहीं है कि वह तो ठीक है तो आगर भाई देखिए जनता है पब्लिक है अगर हम लोग तो भाई आपने नेता कि तो भाईया ना अखिले से यादों ने पोश्टर उतरवा हम जो हमारे लड़ते रहोगे कि भाजपास भी लड़ोगे यह बताओ हमको आप सरोजी जो अलायंस गडबंदन हुआ हो वीजेटी से लड़ने की हुआ है और लोग सभा का है तो लोग सभा का ही जो डिस्ट्रिबूशन चिकट का हो लड़िये वहां लड़िये विंदास अभी दिगबिजे सिंग्वाम ने सुनाया वो करे था हम चार सीटे दे रहे थे हैं अगर दे रहे हो दे तो इतना बवाली होता है मामला सीटों कर नहीं आप भी जानती है संजय जी भी मुस्करा रहे हैं समझ रहे हैं इम्रान संबल साही के पास जा रहा हूं इम्रान जी आपके पास आ रहा हूं इस पूरे जो उठा पटक समाजवादी पार्टी बहुत बड़ा दल है उत्तर प्रदेश के परिपेक्ष में अगर देखें उनकी विधान सभा में बहुत मजबूत इस्तिति है और जो पार्टी उनसे लड़ रहे हैं उसके दो विदायक है कुल अखिले सियादों का बोट ब इतने ताकत्वर नेता के साथ में जो आपकी बड़े भाई है क्व अगर्स वो आज अखिले सियाद़ों धोग साथ कर रही काला आप साथ ही पंचाब में करेंगी दिल्ली में करेंगी इम्राच भाई कम कि उसे सपना देख लिया है नवैत बहु कोई सपना देख लिया रह इम्रान जी आए कि मुझे लगता है कि कुछ नेटवर्क गडबर इधर आवादमी पर्टी को नेटवर्क गडबर चल भी रहा है मैं सीधे भारतिय अंता पार्टी किनेता के पास आओंगा देवंदर जी कि क्या सितियां क्या परिसितियां आपको लग रही है यह लोग चुनावती तो आपको देने चले थे आपस महीं इन्होंने बाहें चड़ा लिए तुरुगें सर मेरी आवाज मिल्री आपको बिल्कुल बोलिए बोलिए धुवाधार बोलिए सबसे पहले तो मैं कहूंगा कि इस डिवेट में जो चीज आज निकल कर आई है बादसांदा डिवेट है आपको मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि कम से कम जो है विचलेशक के तौर पर रोड़ विचलेशन किस तरह से हुआ है यह बहुत ज़रूरी था लेकिन आपने लेकिन एक निवेदन मैं रोक रह परिशित हूं और मुझे बहुत अच्छे से पता है कि और मैं कल संजे सरका जब सारा कुछ होने के बाद धन्यवाद कर रहा था कल की बेट मैं बुलिए आप अच्छे इंसान है अच्छे नेक इंसान है बुलिए तो मैं आप से जो लड़ने बैट जाऊंगा आप जो परिश नेकर लड़ाएं और यह आज भारतिय कि चंटानी अच्डानी कांग्रेश बिलकुछ सही वसा में जा रही है कि जब तक शेस्यैपार्टी 이랑 करे से कर रहे है राहुल जी कर रहे हैं उनकी पार्टी कर रही है और चोटे दल अभी समझ ने रहे और जो समझेंगे धीरे-धीरे इतने देर हो जाएगी लेकिन हम चाहते हैं कि लोकतंत्र जिस तरह से हैं वो जिंदा रहे हमारे साथ इंसे ज्यादा मुफ्ति के साथ प्यडेटिक साथ गडबंदन था जब यह गडबंदन होता था मैं इस पर सवाल उठाता और तहत के साथ बोलता था कि आपके पास कोई नेता नहीं है आप राहुल जी को कोई गडबंदन का नेता मौनने के लिए तयार नहीं हुआ निदीज दी प्यार सा च प्येल में थे इसलिए आए अकलेश जी ने जो दाव खेला केजरी वाल जी ने उससे बड़ा दाव खेला कि उनको पता था कि राहुल जी जो है श्याद वापसी करें या ना करें गडबंदन के फिर में और वो होंगे और जब तक मम्ता जी भी अच्छा बोलती रहीं जब साथ नहीं जाएगा कांग्रेस अप नहीं होगी यह इनका गणीत है निष्ट बार्टी का परवाक्ता वोकर इनकी बात आपकी अंदर को बता रहा हूं और छेत्रियत दलों को निश्चित सही ड़र है कि कांग्रेस इनको खाएगी हमारे साथ ही ने कहा है कि हम मैं से निकल ना में कहकर आये थे कि छेतिरी दलों को खत्म करो और चोड़िये आपके जो सीर्स पूरुस है अड़वानी जी मैंने फतेपूर में उनकी एक राइली कवर की थी बतोर रिपोर्टर बहुत जोड़दारी के साथ मुने ने कहा था कि देश में दो ही दल रहेंगे कॉंग्रेस और भारतिय अंता पाटी बाकी यह सब डील करते हैं आडवानी जी की परमेख्षा थी जो मोदी जी पूरा कर रहे हैं जो 38 दलों की बाहताप कर रहे हैं ना किसी के साहिन बोर्ड का पता है को यह हालत था है आपकी भी और इनमें कम से कम इन वालों इनके पास तो दल हैं ज संबल साही के पास जाओंगा आदमी पाटी की प्रवक्ता इम्रान भाई भारतियंता पाटी मौज ले रही है क्योंकि आप लोग लड़ रहे हो आज कंग्रेस पाटी जैसा सलूक कर रही समाजवादी पाटी के साथ में सरोज यादो करें ऐसा नहीं करना चाहिए बहुत अ कर रुखोगा तो कैसे चलेगा आप लोग कैसे चल पाओगे और अभी पंजाब में इनके नेता को आपने उठा के बंद कर दिया तो संजे सिंग के मामले में कंग्रेस बिल्कुल ऐसे रही इस तरह कंग्रेस के बोलना चाहिए तो नहीं बोली कैसे चलेगा घठ बंदन अब बुलिए बुलिए अच्छा अब पर जोड़ा जाए इम्रान भाइफ फोन पर आजाए आप क्योंकि बिल्कुल आवाज कोई सुननी पार रहा इसका को नेडर ठक है मसला मैं अवेश्चिकों के पास जा रहा हूं तब तक आप इम्रान भाइफ फोन पर जोड़ दिया जाए हम आपकी पूरी बात रखेंगे इम्रान भाइफ फोन पर आजाए आपके पास आ रहा हूं आपने कहा जो सपना देखा इनको सपना आ गया ऐसा कौंसा जड़ी बुटी इनको मिल गए जो इनको सपने आने लगे ऐसा कौंसा सवन बस मकालिया कांगरेस पाटी ने मैंने अपने इस तर से इस बात को जानने की कोशिश की और कुछ बातें पता चली हैं कॉंग्रेस उत्तर प्रिदेश में सीट बटवारे से पहले एक बहुत ही सीक्रेट उसने एक सर्वे करवाया है दो सर्वे करवाया है एक तो राय शुमारी उन्होंने अपने संगठन के साथ की थी आप लोगोंने खबरें भी दिखाई थी वो एक आम बात थी जिसमें कॉंग्रेस संगठन के तमाम वरकर्स जो है उन्होंने राय दी थी कि समादवादी पाल्टी हमारे लिए बेहतर नहीं है बस पा बेहतर है ये तो खबर भी चपी थी उसके बहुत वोट आई और कॉंग्रेस को ये लगने लगा कॉंग्रेस ने एक शिल्प तैयार किया है कि 15-20% एकमुष्ट हमारे पास मुसल्मान आएगा और जहां पर बेस तैयार होगा एंटी बीजेपी जो वोटर है जो एंटी इंकमेंसी की वजह से भाद्पा के खलाफ वोट देग क्योंकि डबल एंटी इंकमेंसी है इस्टेट में भी बीजेपी सरकार है दूसरी बार और ये दो सरकारें मोदी सरकार की भी गुजर चुकी हैं 15-20% एंटी इंकमेंसी का और भाद्पा विरोधी वोट उसी के पास आएगा जहां पर आधार होगा और आधार यहां वोट बैंक का 15-16-17% पूर सकता है तो कॉंग्रेस को लगने लगा है कि अब जहां पर मुकाबलता नेट नेट नहीं होने वाला है अब बाइपोलर एलेक्शन नहीं होगा कमसे का मुतर प्रदेश में अगर हम अलग हो जाते हैं रालोत को साथ में ले लेते हैं बसपा को लान मैंने कोशिश की खबर निकालने की तो मुझे पता चला है कि कॉंग्रेस हाई कमान को इस तरह का सर्वे रिपोर्ट मिला है जो उसने बाकैदा एक बड़ी प्रोफेशनल एजेंसी से करवाया है जिसमें मुसल्मान एक जुट होकर सपा के खिलाफ और कॉंग्रेस के साथ मे आ रहे हैं कॉंग्रेस को ये लगने लगा है कि जब मुसल्मान एक आधार के तोर पर हमारे साथ आएगा तो नॉन मुसलिव वोटर जो बीजेपी से परिशान है या नहीं चाहता है कि बीजेपी रिपीट हो उसके साथ आ जाएगा और अगर हम 25, 30, 32 परसंट भी अगर हम बाइपोलर नहीं होगा तुरेशन को मुकाबला होगा वरकि बसपा भी एक कुछ ना कुछ परफॉर्म करेगी चौतरफा मुकाबला होगा तो यहां पर पिपचास और पैतालीस परसंट का खेल नहीं होगा यहां पर 30 प्लस पर ही उस सीटे निकाली जा सकती है अपना आध कॉंग्रेस की खलाब बोलना है उसका नाम है फकर उलहां चांग जो प्रवक्ता हैं और अखिलेश शादर जी के बहुत करीबी हैं उन्होंने पहला मुरा मुस्लिम ही इस्तेमाल किया जो बार बार कह रहे हैं कि कॉंग्रेस भाजपा जैसी है कॉंग्रेस ने मुसल्मानों क की हमदर्द है और जिस तरीके से कॉंग्रेस ने राम मंदर का ताला खुलवया है जिसके आगे जाकर आज राम मंदर का नेरमाड हो चुका इस तरह का एक महा McGeal समाजवादी पैदा करेगी और कॉंग्रेस की तरफ जो रुजान है उसको तोड़ने की कोशिच करेगी क्योंकि कॉंग्रेस एक बड़ी खेल खेल रही है वो तोड़ खोड़ के पर भी आमादा है बसपा और सपा में और उसको लगने लगा है कि अब इनके सामने हम जुकेंगे नहीं अगर हम हार भी गए लोग सबा चुनाओ तो अगला जो रेड कार्पेट होगा वो हमारा ही होगा और विधान सबाबे हम अपना अच्छा परफॉर्म कर सकेंगे और जो हमारा उजड़ा वज़ना धार है वो दीरे-दीरे मुस्लिम वूर्ट बैंक के आधार पर आगे बन जाएगा ये एक मास्टर प्लान जो आये करे है कि कॉंग्रेस ने फॉर्मिट तब तयार किया जब अखिलेश यादो लगातार कॉंग्रेस को दवाने की कोशिच कर रहे थे वो मदपिर्देश हो चाहे कोई दूसरा मामला हो इस तरह की चीजों को लेकर कॉंग्रेस अब जुकना नहीं चाहती क्योंकि उसको लगता है कि जुकने के बाद में गड़ बंदन में अतना वोट नहीं मिले गा जितना हमें तोड फोड और रालोट को साथ में लेने के बाद मिल सकता है चीक बात है संजे जी मैं आपके पास आ रहा हूं नवेत भाई ने पूरा एक एक्स्पोजे कर दिया अंदर की यह खबर थी उसको बिल्कुल उसके प्याज के चिलकों की तरह बिल्कुल एक पर्त दरपरत खोल दी और बता दिया कि भाई क्यों ऐसा ही लोग कर रहे हैं अब म क्या होगा अकले शादों कहां खड़े होंगे समाज वादी लोहिया वादी जेपी वादी और राहूल गांदी कहां खड़े होंगे जो बीसी कर रहे हैं तो फिर तो जो चौबिस का तो फिस अपना भूली जाए इंडिया गट बंदन संजे जी बिल्कुल आप सही कह रहे ह क्योंकि मैं तो कॉंग्रेस के इस प्रदेश दफ्तर के बिल्कुल सौ मीटर के दाइरे पर ही रहता हूँ जी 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 और पिछले बारा पंद्रा सालों मैंने कॉंग्रेस को बहुत अच्छी वहली बात कवर किया है और वहां पे कहने को चप्रासी से लेके और अध्यक्स त ने केले लगी हुई है यानि ब्रामभर दलित और मुस्लिक ये तीनों उट उसके बेस वोट थे और यही छटक गये जो समाजवादी पार्टी बनी बहुजन समाज पार्टी बनी तो इन सब में जाने का जो बत्रिस पैटिस साल हो रहे सब्ता से हासिये पर रही है प्रदे इसमें ही जो अपना खोया हुआ वेस होट है उस पर भी उसकी निगाह है और जो नवेद भाई ने का इस पर लगातार काम हो रहा है और इसी वज़े से अजयराय जो आजम खान से मिले जा रहे हैं ये निश्चित तोर पर जो आप कहते हैं कि ऊपर तक नजरे हैं उपर से ह कहा जाता है रिमोट ऊपर से ही चलता है और रिमोट के हिसाब से ही यहाँ प्रजे से दिख चलते हैं चोबिस की बात तो मैं राहुन गांधी को लेकर मान सकता हूं कि अगर ऐसा कुछ समदकार हुआ तो प्रधानमंतरी बन जाए लिके 27 वाली बास से मैं इसने नहीं रखत बहुत दिन से कॉंग्रेस अध्यक्ष बनाने की हमत नहीं कर पा रही है बहुत दिनें से मुझे नहीं लगता हूँ हिपत कर पाएगी आगे निश्चत तोर पर आप देखेगा मुझे तो लगता है कि कहीं ऐसा ना हो कि 24 के चुनाओ के पहले ही कोई मुस्लिम 14 ये तलास रहे हो और उसको बैठा दे या उसको चुनाओ का प्रभारी बना दे आप देखेगा ऐसा होगा कि अगर अध्यक्ष नहीं बनाते है रहे हैं हाँ मैं उनका एक का नाम में भूल गया वो तो राना करके थे और वो काफी यहां उनका दखल भी रहता था तो निश्चित तोर पर आप देखेगा कि कॉंग्रेस अपना जो नवेद भाई ने कहा बस उसको खोड़ा समय बढा रहा हूं कि बहुजन समाच पार्ट कि मजबूरी भी है अगर उत्तरत देश की सियासत में उनको फिर से उबरना आए और दस सीट भी लोग सभा की लानी है तो निश्चित तोर पर ऐसा करना उनकी मजबूरी है लाजमी है और साइद यहीं वज़े हैं कि वह ऐसा कर रहे हैं और विरोधियों यानि समाजवाद हयां कि ऑन्टोर को लेकर अप शाव करते हैं तो इस वजह से भी एक सवाल आपसे बनता है कि क्या मनसूबं में जो मनसूब में हैं किया अर्श देख लीजए अखिल सिभाकियों के साथ ही है कि मंता और आप कलिये पंजाब में इसी तरह करेंगे आपके साथ में और अभी पंजाब में आपने इनके नेता को गरफ़तार करबा के जेल भीजवा दिया है उसके बाद संजय सिंग के मामले में कॉंग्रेस बिल्कुरी हो रही बड़े नेता चोटे-मोटे कोई बोल दी हो तो बा मेरी आवाज आ रही है हाँ बोली है अब बोली है आ रही है अच्छा ठीक बुर्गेश भाई मेरा नमस्तार दो बार आपने दो सवालात मुस्टे किये सिसरा सवालात आपने दाग दिया मुझे जवाब दिने का फड़ा मोगा दीजिए मैं पास्क लिए बोलूँगा मैं असपर्ष कर देना चाहता हूं ताम आजनी पाड़ी की दरस्के इस एलाइंस में कोई दुराओ नहीं है कोई चक्राहत नहीं है कोई परिशानिया नहीं है हर कारिकरता सुतंतर है अपने नेदा को मुस्ट मंत्री बनाने के लिए उसमें कोई इंट्रस्या ने करूंगा और जहां तक कांग्रेस की बोलने ना बोलने काहते हैं सुम्झे सिंग को गरफार कर लिया गया नाएक खिराशत में है कल 27 पारिक है सब्सक्राइब नहीं है क्योंकि मेरे पास उतना वक्त नहीं है माफी के साथ में बोली इस पर कि जो समाजवादी पार्टी करें कि भईया अलवसंक्यक विरूदी है अब क्या बचा है कल आपको भी यही कहना पड़ेगा देखे देखे इस वक्त इस वक्त आलोशना इस वक्त आलोशना करना तनकीत करना मुझे लगता है कि सोभा नहीं देता है हर प्लिटिकल पार्टी का अपना अजन्दा है अपना आडियोलोज अच्छा ऑनश्की कि राजनीद हम सब करनी है डेश का निर्माल करना है हमें एक दूसरे के तंकीत ना करते हुए हमें आपको स्योचना पड़ेगा मैं भारती जंदा पाटी की प्रवक्ता सभी निवेदन करता हूं आई हम सा मिल के एजिकेशन पे काम करें हेल्स के काम करे लोमें डिफेंस पे काम करें हमें दूसरे के तंकीत करके देश समिर्वान नहीं कर सकते अभी अंच्याटी की बुक में संसोधन को लेकर के जिस तरीके सभी कर लाया कि इंडिया को हटा करके भारत बेश पाएंगे भारत शब्लाइंगे मुझे लगता है कि भारती जंदा आप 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 आपको अपने पर बोलना खुद पर आज मसला आपका है आप लोग फसे हुए हैं संकत में रोहन सिंग मुस्करा रहा है विए अब माफी के साथ में ज्यादा वक्त नहीं दे पाहूंगो चुकि कारकर्म करना है मुझे मैं 20 सिकंट देवंदर भाई को मैं दुर्गेश सरे एक चीज और किलियर करूंगा कि जीस तरह से बार बार जो सवाल कोश्चन उठ रहे हैं और विशले सक्के तोर पर जो चीज आई है मैंने यही कही थी आपने मुझसे भी एक कोश्चन किया था कि हमारे नेताओं ने जो एक सपना देखा था कि यह देश है बड़े नेताओं की बड़ी पार्टियों की बात कही थी कहीं नहीं सारी चीज के लिए होकर आई है कि छेत्रिये पार्टियों से बड़ी पार्टियों को नुकसानता हुआ है सच्छा यह इसको च्विकार करना पड़ेगा क्योंकि जातवात कि धर्म की जो बात करते हैं नहीं जो भूमी करती है अक्लेश जी की मजबूरी है विगर मुसलिम के अकलेश जी मवाई जो समीकन बना था ना जिस पर वह आज तक उबर करें यहां पहुं मायावती जी का और अखलेश जी का एक ही फंडा है दोनों को एक ही चीज और तीसरा मुस्लिम जो हो कांग्रेश को भी इतनी जोड़त है सिरफ भारती जंता पार्टी को जरूरत नहीं है पसमांदा के आगे बिचे पड़े हैं नरेन मोदी से लेके आपके सारे नेता पसमाद पसमांदा कर रहे हैं और जो मुसल्मानों में 80% पसमांदा ही है तो 80% मुसल्मानों का वोट चाहिए आपको नवेद भाई अंतिम अंतिम टिपड़ी आपकी बहुत संचिप प्लीज अगर ये तीन राजी भी जीत गई कॉंग्रेस तो और ज़्यादा दबाव में लेगी और जो कोशिश है कॉंग्रेस की रालोत को भी अगर अपने साथ ले गई तो बहुत बड़ा संकट आने वाला है समारवादी पार्टी और ये बहुत पहले एक महीने पहले अखले कटाया था मायवति का और उनको ये एक महीने पहले खबर थी कि कॉंग्रेस क्या खेल करने जा रही है हमें किस तरीकी से खुकला करने की एक प्लानिंग कर रही है तो आज बहुत घवराहट का समय है समारवादी पार्टी का और रालोत कोड़ पर भी डोरे डाले जा रहे है और अगर अगर समारवादी पार्टी नहीं जुकती है तो भी खत्रा है और जुक जाती है तो कॉंग्रेस और भी जुकाएगी लेकिन कॉंग्रेस पार्टी ने अखिर आप्रेशन अखिलिस यादो क्यों किया इस सवाल हम मंतर में छोड़े जाते हैं बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार